हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mains Education में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भविष्य काल, और भविष्य काल में तीन प्रश्न हमारे इसमें रहेंगे। एक प्रश्न है भविष्य काल किसे कहते हैं, दूसरा प्रश्न रहेगा भविष्य काल के कितने भेद होते हैं, और थर्ड है भविष्य काल के महत्वपूर्ण उदाहरण। इस वीडियो के माध्यम से आप सीखेंगे भविष्य काल, उसकी पहचान, परिभाषा और उदाहरण, और भविष्य काल के जो भेद हैं उनकी भी सभी की परिभाषा उदाहरण सहित आपको बताई जाएगी। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं भविष्य काल। पहला प्रश्न है हमारा, भविष्य काल किसे कहते हैं। प्रश्न पर आप गौर करेंगे, भविष्य काल किसे कहते हैं। इसके उत्तर में आपको लिखना रहता है, क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने या करने का बोध होता है उसे भविष्य काल कहते हैं। दोस्तों, क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में, मतलब जो भविष्य काल होता है वो होता है आने वाला समय। इसमें किसी भी कार्य का करना या होना पाया जाता है। ठीक है, किसमें पाया जाता है? आने वाले समय में। तो आपको बताना है कि वहाँ पर भविष्य काल है। जैसे कल चाचा जी तीर्थ यात्रा से लौटेंगे। यहाँ पर जो रेड अक्षर दे रखे हैं उस पर आपको गौर करना है। पहला उदाहरण क्या है? कल चाचा जी तीर्थ यात्रा से लौटेंगे, मतलब कि अभी लौटे नहीं है, भविष्य में होने वाला है ये, मतलब कल लौटेंगे। तो आने वाला जो समय होता है वो भविष्य का सूचक होता है। तो लौटेंगे जो शब्द है ये, इसमें कल भी इसमें साथ है, तो याद रखना है कि भविष्यकाल का उदाहरण है। दूसरा उदाहरण है अनुपमा खाना बनाएगी। अनुपमा खाना बनाएगी भविष्यकाल का उदाहरण है। इसके बाद में दूसरा प्रश्न है हमारा, भविष्य काल के कितने भेद होते हैं। तो आपको बताना है भविष्य काल के तीन भेद होते हैं। अब तीन भेद हैं, सामान्य भविष्यकाल, संभाव्य भविष्यकाल और हेतु हेतुमद भविष्यकाल। जब भी प्रश्न बनता है कि भविष्यकाल के कितने भेद होते हैं तो आपको बताना है कि भविष्यकाल के तीन भेद होते हैं। पहला भेद है सामान्य भविष्यकाल, दूसरा भेद है संभाव्य भविष्यकाल और तीसरा भेद है हेतु हेतुमद भविष्यकाल। अब हम इसमें इन तीनों भेद की पूरी परिभाषा उदाहरण सहित देखेंगे।
सबसे पहले सामान्य भविष्य काल की परिभाषा और पहचान सीखें। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य काल में सामान्य रूप से होने का पता चले उसे सामान्य भविष्य काल कहते हैं। सामान्य भविष्य काल में क्या होता है कि क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य काल में सामान्य रूप से होने का पता चलता है, मतलब कि सामान्य भविष्य काल में कार्य सामान्य रूप से होता है, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे वह आज आएगा, ये सामान्य भविष्य काल का उदाहरण है। दूसरा है वह कल कार्यालय बंद रहेगा। दूसरा उदाहरण क्या है? कल कार्यालय बंद रहेगा। इसके बाद में आता है संभाव्य भविष्य काल। संभाव्य भविष्य काल किसे कहते हैं, उसकी पहचान देखें। क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य काल में होने का संदेह या संभावना पाई जाए उसे संभाव्य भविष्य काल कहते हैं। संभाव्य भविष्य काल में आपको ध्यान रखना है कि संभाव्य भविष्य काल में संदेह या संभावना पाई जाती है। कोई भी कार्य भविष्य में जो होने वाला रहता है उसका संदेह और या संभावना पाई जाए तो वहाँ पर संभाव्य भविष्य काल होता है। जैसे शायद पापा जलेबियाँ लाएं, ये क्या है, संभावना व्यक्त की जा रही है इस वाक्य में, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर संभाव्य भविष्यकाल होगा। दूसरा उदाहरण है संभवतः मैं कल आगरा जाऊं, तो इसमें भी संभाव्य भविष्यकाल है। इसके बाद में तीसरा भेद है भविष्यकाल का, हेतु हेतुमद भविष्यकाल। हेतु हेतुमद भविष्यकाल में आप परिभाषा और पहचान देखें। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि भविष्यकाल में कार्य किसी अन्य कार्य के होने पर ही होगा तो उसे हेतु हेतुमद भविष्यकाल कहते हैं। अब दोस्तों आपको इसमें ध्यान रखना है, हेतु हेतुमद भविष्यकाल में क्या होता है कि कार्य किसी अन्य कार्य के होने पर ही होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, हेतु हेतुमद भविष्यकाल कहते हैं। और आपको ये भी विशेष रूप से ध्यान रखना है कि क्रिया के जिस रूप से ये पता चले कि भविष्य काल में, क्योंकि हम भविष्य काल की बात कर रहे हैं, तो भविष्य काल में कार्य किसी अन्य मतलब कोई दूसरे कार्य के होने पर अगर होता है तो उसे हम हेतु हेतुमद भविष्य काल कहते हैं। जैसे यदि खिलाड़ी अच्छा खेलेंगे तो मैच अवश्य जीत जाएंगे, ये हेतु हेतुमद भविष्यकाल का उदाहरण है। यदि खिलाड़ी अच्छा खेलेंगे तो मैच अवश्य जीत जाएंगे, ठीक है, मतलब कि एक कार्य दूसरे के होने के बाद हो रहा है। जैसे यदि खिलाड़ी अच्छा खेल रहे हैं तो उनको मैच जीतना है, ठीक है, तो, तो मैच अवश्य जीत जाएंगे।
तो यहाँ पर हेतु हेतुमत भविष्य काल है। दूसरा इसका उदाहरण है, यदि वर्षा होगी, मतलब कि पहला कार्य तो है कि वर्षा होना, तो फसल भी अच्छी होगी, तो ये अन्य कार्य है, ठीक है। यदि वर्षा होगी तो फसल भी अच्छी होगी, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि हेतु हेतुमत भविष्यकाल है। इसमें आपको ध्यान रखना है कि हेतु हेतुमत भविष्यकाल में अन्य कार्य के होने पर कार्य होता है और वो भी भविष्य में। साथियों, आज के इस वीडियो के माध्यम से आपने सीखा कि भविष्य काल किसे कहते हैं, भविष्य काल के कितने भेद होते हैं और भविष्य काल के उदाहरण। रिवीजन के तौर पर मैं आपको बता देता हूँ भविष्य काल किसे कहते हैं, तो आप उसमें बताएंगे कि क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने या करने का बोध होता है उसे भविष्य काल कहते हैं। भविष्य काल के तीन भेद होते हैं, ठीक है। अब तीन भेद कौन-कौन से हैं? सामान्य भविष्यकाल, संभाव्य भविष्यकाल और हेतु हेतुमत भविष्यकाल। अब सबसे पहला जो है सामान्य भविष्यकाल, उसमें होता है क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य काल में सामान्य रूप से होने का पता चलता है तो उसे सामान्य भविष्यकाल कहा जाता है। और दूसरा है संभाव्य भविष्यकाल, इसमें क्या होता है, क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य काल में होने का संदेह या संभावना पाई जाती है तो उसे संभाव्य भविष्यकाल कहते हैं। और लास्ट जो तीसरा भेद है वो है हेतु हेतुमत भविष्यकाल। इसमें आपको ध्यान रखना है कि क्रिया के जिस रूप से ये पता चले कि भविष्य काल में कार्य किसी अन्य कार्य के होने पर ही होगा तो उसे हेतु हेतुमत भविष्यकाल कहते हैं। साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।